Welcome to the EClasses guys. EClasses में आपका फिर से स्वागत है। Rajasthan computer anudeshak भर्ती के लिए हर संडे जो एमसीक्यू सीरीज हम चला रहे हैं, आज है संडे और आज का अपना टॉपिक है C programming. यहाँ C programming से रिलेटेड 10 क्वेश्चंस को अपन सॉल्व करने वाले हैं। आगे बढ़ने से पहले जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इस तरीके के स्टडी मटेरियल इन्फॉर्मेशन वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं सब्सक्राइब करके। Telegram चैनल है rajasthan computer teacher नाम से और एंड्रॉयड एप्लीकेशन मिल जाएगा आपको C S with Ankit sir नाम से। इन सभी के लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएंगे। एक दूसरे के साथ आप शेयर कर सकते हैं अगर कंटेंट आपको पसंद आ रहा है, अच्छा लग रहा है और आपको लग रहा है कि अपनी एग्ज़ाम में कहीं ना कहीं हेल्प आपकी हो सकती है, तो आप इसे ज़रूर शेयर करें और सब्सक्राइब करें। यहाँ पर कुछ चीज़ें डिस्कस कर लेते हैं। आपके सिलेबस के अंदर यहाँ पर मल्टीपल लैंग्वेजेस जो कि C, C plus plus, Java, Python, dot net, इन सभी के फंडामेंटल से रिलेटेड आपको सिलेबस के अंदर मेंशन्ड है। तो यहाँ पर जो क्वेश्चंस बनते हैं, क्योंकि एमसीक्यू क्वेश्चन आपका बनने वाला है, यहाँ पर आपको दो फॉर्मेट में क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। जब भी कोई टॉपिक आप पढ़ते हैं तो उसको उसी अनुरूप पढ़िए। पहला फॉर्मेट होगा फंडामेंटल से रिलेटेड कंसेप्ट आपके पूछे जा सकते हैं। दूसरा आपको कोड दे देगा और कोड के बाद में आपको यहाँ पर दो चीज़ें पूछी जाएगी, या तो पूछा जाएगा आउटपुट या फिर उसका पूछा जाता है एरर। एरर यहाँ पर दो तरीके के हो सकते हैं, कंपाइल टाइम एरर है या फिर run time error, run time error है, इस तरीके के। और तीसरा अपना लॉजिकल एरर, इस तरीके के ऑप्शंस जो है देखने को मिलते हैं। जब बात आती है एरर बेस्ड क्वेश्चंस की, जिसके अंदर कोड आपसे दिया जाता है, तो वहाँ पर भी आपके फंडामेंटल्स क्लियर होने चाहिए। तो इसी को ध्यान में रखते हुए आज यहाँ पर ऐसे क्वेश्चंस को हम डील करने वाले हैं जो कि शुरुआत होंगे C programming में, डायरेक्टली पूछे जाने की संभावनाएं रहती है। आजकल पेपर जो है आपका नॉर्मल नहीं आने वाला है, तो इसी को ध्यान में रखते हुए कुछ ऐसे टॉपिक्स जो हमारे कहीं ना कहीं कोर्सेज का हिस्सा है, उन्हीं को हम यहाँ पर लेके आ रहे हैं। सबसे पहला क्वेश्चन हम पढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन की लैंग्वेज जो है इंग्लिश मीडियम में आपको दिख रहा है, क्योंकि कोड जो है आप लिखते भी इंग्लिश में ही हैं और आने वाले समय में जो हम कोडिंग बेस्ड क्वेश्चन लेके आएंगे, एरर बेस्ड या फिर अपन कहें उसका आउटपुट बेस्ड, तो वो भी इंग्लिश के ही अंदर रहने वाले हैं। तो शुरुआत ही इस तरीके से करते हैं। और अगर हिंदी मीडियम वालों के लिए मैं यहाँ पर प्रोनाउंस कर दूंगा कि कहना क्या चाहता है आपसे, ठीक है। पहला क्वेश्चन है, for 16 bit compiler allowable range for integer constants is. तो इंटीजर कंस्टेंट्स की बात करें, यहाँ पर अगर कंपाइलर जो है 16 बिट का है तो 16 बिट का कंपाइलर यहाँ पर पर्टिकुलर रेंज से पर्टिकुलर रेंज तक के लिखा हुआ डेटा को पढ़ सकता है। तो वो रेंज पूछिए आपसे, तो इसमें पहला ऑप्शन है चौंतीस हज़ार सात सौ सैंतीस से लेकर माइनस में और प्लस में अपना पूछा है चौंतीस हज़ार सात सौ अड़तीस, पहला क्वेश्चन। दूसरा, पहला ऑप्शन। दूसरा है बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ से सात सौ अड़सठ पॉजिटिव में, माइनस में बत्तीस हज़ार छः सौ अड़सठ से बत्तीस हज़ार छः सौ सड़सठ और ऑप्शन डी है बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ से लेकर बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ। इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का जो आंसर रहेगा बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ से सड़सठ, तो सिक्सटी सेवन यहाँ पर इस पर्टिकुलर रेंज के आधार पर ही अगर कंपाइलर की साइज़ सोलह बिट है तो ये आपको इंटीजर की जो वैल्यूज़ रहेगी उसको पढ़ पाएगा। अब यहाँ पर क्वेश्चन दो चीज़ें आपसे पता होना चाहिए, आपसे रेंज पूछी जा सकती है इंटीजर कंस्टेंट्स की, तो ये भी वहाँ पर इसका ऑप्शन ये भी करेक्ट है, और आपको ये भी पता होना चाहिए कि सिक्सटी बिट, सिक्सटीन बिट का कंपाइलर एक होता है, ठीक है। और दूसरा, इस क्वेश्चन को देखते हुए हमें और चीज़ें जो जानकारी रखनी चाहिए। पहली बात, कंपाइलर की जो प्रोसेस रहती है, कंपाइलर पूरे लिखे हुए कोड को एक ही बार में पढ़ लेता है, समझ लेता है। दूसरा, दूसरा इसका अल्टरनेट रहता है इंटरप्रेटर। इंटरप्रेटर कोड को समझता है लाइन बाय लाइन, ठीक है, एक एक लाइन लिखे हुए कोड को पढ़ता हुआ जाता है। तो इस तरीके से कंपाइलर और इंटरप्रेटर के अंदर ध्यान में आपको रखना है। क्वेश्चन नंबर सेकंड में देखते हैं, C language was primarily develop for which programming. तो C programming लैंग्वेज को डेवलप किया गया था उस टाइम पर, सी किस उद्देश्य के लिए डेवलप की गई थी? पहला ऑप्शन है सिस्टम प्रोग्रामिंग, दूसरा है जनरल पर्पस, तीसरा है डेटाबेस और फोर्थ है स्पेशल पर्पस। तो यहाँ पर इसका पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर होगा सिस्टम प्रोग्रामिंग। सिस्टम प्रोग्रामिंग के लिए स्टार्टिंग में C programming को डेवलप किया गया था। इसी का आप देख सकते हैं बहुत सारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, बहुत सारे जो ऑपरेटिंग सिस्टम्स हैं वो सी लैंग्वेज के अंदर डेवलप किए गए हैं। कहीं ना कहीं इंटरनल कोड कर्नल जो रहता है वो सी के अंदर डेवलप्ड इसका है। तो इसका डायरेक्टली आप देख सकते हैं इम्प्लीमेंटेशन। जब ऑपरेटिंग सिस्टम्स पढ़ते हैं तो वहाँ पर भी ये चीज़ें देखने को अपनी मिलती है। तो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? System programming. एक जो चीज़ ध्यान में रखने वाली बात ये है, डेटाबेस की जब बात आती है अपने सिलेबस के अंदर एक लैंग्वेज दे रखी है एसक्यूएल। तो एसक्यूएल स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज होती है। यहाँ पर डीडीएल और डीएमएल डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज और डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज, इन दोनों के काम एसक्यूएल के हेल्प से किए जाते हैं और डेटाबेस को बनाने, मैनेज करने, मैनिपुलेशन करने के लिए यूज़ में ली जाती है। तो इतनी बातें इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को देखकर आपके दिमाग में आनी चाहिए। स्पेशल पर्पज़ प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हम उनको कहते हैं जिसका उद्देश्य एक रहता है, एक ही काम के लिए वो डेवलप की गई है, ठीक है।
जैसे अपन कहें अगर बिजनेस के लिए वो डेवलप की गई है तो उसी तरीके के सॉफ्टवेयर बनाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से हम कह देते हैं उन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को special purpose programming. Question number third है, which of the following is not a reserve word in C language. C language के अंदर बहुत सारे वर्ड्स ऐसे होते हैं जिसको कंपाइलर उन वर्ड्स को देखकर उसका कुछ मतलब निकालता है, तो उन्हें अपन कहते हैं रिजर्व वर्ड्स। मतलब निकालने से मतलब ये है कि जब सी लैंग्वेज बनाई गई थी तो उसका लॉजिक का निर्धारण जो होगा उन रिजर्व वर्ड्स के आधार पर होगा। अगर यहाँ पर ऑप्शन देखें, पहला है रजिस्टर, दूसरा है ऑटो, तीसरा है केस और चौथा है मेन। अब यहाँ पर एक थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ इसका मतलब क्या है। अगर हम स्विच यूज़ करते हैं और यहाँ पर केस है तो केस के आधार पर ये समझेगा कि कंपाइलर कि यहाँ से जो कोडिंग इसका लॉजिक लिखा हुआ है स्विच के अंदर जो हम यहाँ पर केसेस दे रखे हैं मल्टीपल कंडीशन के बाद में, तो केसेस के अंदर उसका लॉजिक का निर्धारण जो करता है इस पर्टिकुलर रिजर्व वर्ड को आइडेंटिफाई करके करता है। तो इस तरीके से रिजर्व वर्ड्स हमें ये हेल्प करते हैं सी के लैंग्वेज या कंपाइलर को समझने में कि लॉजिक क्या रहता है। यहाँ पर मेन एक तरीके का रिजर्व वर्ड्स नहीं हो सक होता है, हम यहाँ पर वॉइड मेन यूज़ करते हैं, फंक्शंस वगैरह यूज़ करते हैं। तो ऑप्शन डी इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी सब क्या है, रिजर्व वर्ड्स हैं। तो सी के द्वारा बहुत सारे रिजर्व वर्ड्स होते हैं, उनको यहाँ पर इनमें से कौन सा नहीं है, मेन नहीं है, तो ऑप्शन डी इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर है, a variable names in C language can not start with. Variable की बात करें, वेरिएबल का मतलब क्या होता है? देखिए वेरिएबल का मतलब होता है जिसकी वैल्यूज़ जो है वो चेंज होती रहती है। वेरिएबल, वेरिएबल का मतलब वैल्यूज़ अपन चेंज कर सकते हैं। सी लैंग्वेज के अंदर जब वेरिएबल का नाम देते हैं, जैसे हमने इसका डेटा टाइप तो दिया है इंटीजर, डेटा टाइप के बाद में हम यहाँ पर इसका नाम देते हैं ए और फिर सेमीकोलन लगाते हैं। तो ये जो पूछा है इसका नाम जो है ये क्या अपना नंबर से शुरू हो सकता है, पहला ऑप्शन। दूसरा, हम इस इंट लगा के अंडरस्कोर ए दे सकते हैं, तो अंडरस्कोर यहाँ पर स्टार्ट हो सकता है, ये पूछना चाह रहा है। तीसरा है अपर केस से हम इस तरीके से इंट ए दे सकते हैं, और फोर्थ ऑप्शन है लोअर केस इंट ए, इस तरीके से। तो इसमें से यहाँ पर जो इंट नाइन आपको कभी नहीं दिखने को मिलेगा, तो ऑप्शन ए इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर होगा। हम वेरिएबल का नेम स्टार्ट नहीं कर सकते हैं सी लैंग्वेज के अंदर नंबर से, तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। अंडरस्कोर की बात करें तो कीबोर्ड के अंदर, कीबोर्ड के अंदर जो माइनस वाला सिंबल रहता है उसमें शिफ्ट दबाकर अपन यूज़ में लेते हैं, उसको बड़े अपन कहें अंडरस्कोर कहते हैं। अगर बात करें बहुत सारी, जैसे अपना आप इसका प्रैक्टिकल यूज़ है देखो इंस्टाग्राम के अंदर जो अपना वो रहता है क्या कहते हैं यूज़र नेम, उसके अंदर अगर स्पेस की बात आती है तो स्पेस जहाँ पर नहीं दिखाना हो तो वहाँ पर अंडरस्कोर का यूज़ में ले लेते हैं। तो इस तरीके से अंडरस्कोर वो होता है। जो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स होंगे कुछ और नाम से इसको ना समझ लें, इसलिए ये चीज़ें बताई गई है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, if an integer needs two bytes of storage, अगर एक इंटीजर को दो बाइट की स्टोरेज की आवश्यकता होती है तो यहाँ पर अनसाइंड इंटीजर की जो मैक्सिमम वैल्यू होगी उसको हम कितना कहेंगे। अगर दो बाइट के अंदर देखिए यहाँ पर टोटल जो वैल्यूज़ रहेगी, यहाँ पर अनसाइंड इंट के अंदर यहाँ पर रेंज जो रहती है उसमें मैक्सिमम रहेगी टू की पावर फिफ्टीन माइनस वन, तो यहाँ पर टू की पावर सिक्सटीन माइनस वन यह यहाँ पर रहेगी। ऑप्शन नंबर बी इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर रहेगा। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, पूछा जाने योग्य है, तो इसको आप एज it is रट लीजिए। इसमें याद करने वाली बात है कि दो की घात सोलह माइनस वन इसकी रेंज रहती है दो बाइट के इंटीजर की, ठीक है, अनसाइंड इंटीजर की मैं बात कर रहा हूँ। बहुत सारे जैसे साइंड इंटीजर रहता है, अनसाइंड इंटीजर रहते हैं, तो इस तरीके से ये डेटा टाइप से रिलेटेड क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, what is the return value of the operating system upon the successful compilation of a C program. अगर सी प्रोग्राम सक्सेसफुल कंपाइल हो जाता है तो ओएस क्या रिटर्न करके देता है? क्या वो वन रिटर्न करके देगा, माइनस वन रिटर्न करके देगा, ज़ीरो रिटर्न करके देगा, या कुछ भी रिटर्न करके नहीं देगा? तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर होगा ज़ीरो, ऑप्शन सी। तो जब ऑपरेटिंग सिस्टम जो सी का प्रोग्राम है या सक्सेसफुल कंपाइल हो जाता है तो ओएस जो है यहाँ पर ज़ीरो रिटर्न करके देता है, कोई एरर यहाँ पर नहीं आई है। अगर एरर आती है तो वन रिटर्न करके यहाँ पर देता है। तो इस तरीके से ऑप्शन सी इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सात है, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवन है, which of the following is a correct way of defining a symbolic constants pi in C. C programming language में अगर हमें पाई को डिफाइन करना है, पाई जो अपन कहते हैं मैथमेटिक्स के अंदर बाईस बटे सात जिसकी वैल्यू होती है three point one four two seven one four two मान लीजिए, तो इस तरीके से अगर इसको डिफाइन करना है तो यहाँ पर हम जो यूज़ में लेते हैं, देखिए इसके अंदर मैं आपको बता दूं कि डिफाइन करने के बाद में सेमी कॉलन नहीं लगेगा, ये चीज़ ध्यान में रखिएगा, तो ये गलत हो जाता है। यहाँ पर बाईस बटे सात के अंदर हम फिक्स अगर देना चाहते हैं कि भाई कंपाइलर उसे कितनी रेंज तक समझे, तो इसलिए हम उसको और सॉल्व करके इसकी एक्चुअल वैल्यू देते हैं। तो बाईस बटे सात ये नहीं होगा, और यहाँ पर हैश डिफाइन, डिफाइन के अंदर डी जो है कैपिटल नहीं होगा, ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा। हैश डिफाइन पाई हम डिफाइन करना चाहते हैं, थ्री पॉइंट वन फोर टू इसकी वैल्यू है, तो इस तरीके से ऑप्शन सी करेक्ट आंसर इसका होता है। ये क्वेश्चन भी पूछा जाने योग्य है, ध्यान में रखिएगा, स्टार लगा लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर एट है, which of the following is not correct.
सी के संदर्भ में क्या क्या चीज़ें करेक्ट नहीं है। पहला है C is C language is highly portable. Portable language है, सी का लिखा हुआ कोड एक एक सिस्टम में यूज़ कीजिए, दूसरे में उस कोड को ले जाइए, कंपाइल कर लीजिए, एग्जीक्यूशन हो जाएगा। तो इस तरीके से पोर्टेबल है। पोर्टेबल का मतलब एक जगह से दूसरी जगह पर उसको ट्रांसफ़र किया जा सकता है। तो C language is highly portable, ठीक है। यहाँ पर दूसरी बात हम कह सकते हैं सी की लैंग्वेज के अंदर जो कंपाइलेशन है या फिर अपन कहें कोडिंग वगैरह है जो एक मल्टीपल सिस्टम्स में हो सकती है, तो ये भी एक इसका मतलब होता है। दूसरा ऑप्शन है C language is free from free from language, तो यहाँ पर सी फ्री फ्रॉम लैंग्वेज ये होती है। थर्ड ऑप्शन है मिडिल लेवल लैंग्वेज, नहीं, सी लैंग्वेज एक हाई लेवल लैंग्वेज है, ठीक है। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा। नोट पर ध्यान दीजिएगा इनमें से कौन सा करेक्ट नहीं है। और structured A N S I C, ANSI C के अंदर बत्तीस कैरेक्टर्स या फिर अपन कहें बत्तीस कीवर्ड होते हैं, सॉरी, तो ऑप्शन डी भी करेक्ट है। आंसी सी के अंदर बत्तीस कीवर्ड यहाँ पर होते हैं। ऑप्शन सी इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है the precedence of operator determine which operator is. तो प्रेसिडेंस और एसोसिएटिविटी का रूल्स से हम ये समझते हैं, और मैं आपको बता दूं इसमें क्वेश्चन में पूछना चाह रहा है कि प्रेसिडेंस से, ऑपरेटर की प्रेसिडेंस से क्या चीज़ें होती है। तो पहला ऑप्शन है कि प्रेसिडेंस के आधार पर हम ऑपरेटर्स को फास्ट में फास्ट एग्जीक्यूशन करते हैं उसका, नहीं, ऑप्शन ए गलत होगा। दूसरा ऑप्शन है टेक नो आर्ग्यूमेंट्स, थर्ड है इवेल्युएटेड फर्स्ट और फोर्थ है टेक लेस मेमोरी। तो प्रेसिडेंस ऑफ ऑपरेटर डिटरमाइन करता है, मतलब वो प्रेसिडेंस के आधार पर ये निश्चित होता है कि कौन सा ऑपरेटर इवेल्युएटेड फर्स्ट, तो किसको पहले पढ़ा जाएगा, इसका निर्धारण जो किया जाता है उस कंसेप्ट को हम कहते हैं प्रेसिडेंस। और प्रेसिडेंस और एसोसिएटिविटी के रूल्स में हम ये डिफरेंस समझते हैं, मतलब पहले तो इवेल्युएशन होता है उस कंसेप्ट को, उस लॉजिक को हम प्रेसिडेंस कहते हैं, और उसको पढ़ा किस दिशा से जाएगा, क्या उसे लेफ्ट टू राइट पढ़ा जाएगा या फिर राइट टू लेफ्ट पढ़ा जाएगा, इसको हम कहते हैं एसोसिएटिविटी, ठीक है। तो ऑप्शन सी इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन है the storage area for register variable. Register variable के लिए जो स्टोरेज एरिया रहता है ये आप याद कर लीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रोसेसर रजिस्टर इसका आंसर होगा। अगर रजिस्टर वेरिएबल हम यूज़ में ले रहे हैं तो उसके लिए स्टोरेज उसका लोकेशन कहाँ पर स्टोर होगी, वो प्रोसेसर रजिस्टर के अंदर स्टोर होगी, कैशे के अंदर नहीं होगी। वैसे कैशे अगर अपन क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा इनमें से कौन सी फास्टेस्ट मेमोरी है, तो यहाँ पर प्रोसेसर रजिस्टर होगा इसका आंसर। इससे थोड़ी कम एग्जीक्यूशन में स्पीड के अकॉर्डिंग कैशे, फिर अपन वर्चुअल मेमोरी और देन मेमोरी. तो इस तरीके से अपन कह सकते हैं इस पर्टिकुलर क्वेश्चन से आपको इतनी बातें पता होनी चाहिए। तो ये तो थे दस क्वेश्चंस। I hope आपको कुछ नया जानने को मिला होगा। तो इस तरीके के वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर। Thanks for watching.